सभी को नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल jj classes mewad में। आज हम हल कर रहे हैं prakhar karyapustika ganit कक्षा 8 के अंतर्गत karya patrak 12 जो पेज नंबर 83 पर है। आइए शुरू करें। इससे पहले चैनल पर नए हैं लाल बटन दबाएं और सब्सक्राइब करें, जिससे कि आने वाले सभी हल आपको मिलते रहें। karya patrak 12 दक्षता, कोण की समझ बना सकें। पहला, निम्नलिखित का सही जवाब ढूंढें और मिलान करें। क, वे कोण जिसकी माप एक समकोण के माप से अधिक हो उसे अधिक कोण कहेंगे। वे कोण जिसकी माप दो समकोण के बराबर हो, वह कोण जिसकी माप दो समकोणों के बराबर हो सरल कोण 180 डिग्री का हो जाएगा। वह कोण जिसकी माप 90 डिग्री के बराबर होगा, 90 डिग्री को कहेंगे अपन समकोण। वे कोण जिसके माप समकोण यानी 90 डिग्री से कम है तो न्यून कोण, इसमें मिलान कर दें। प्रश्न नंबर 2, घड़ी को देखकर बताएं कि घड़ी की सुइयों के मध्य कौन सा कोण बन रहा है और लिखें। देखिए इसमें बराबर 3 बज रहे हैं और सुइयों को देखते हैं अपन तो यहाँ 90 डिग्री का कोण बन रहा है, 90 डिग्री को कहेंगे अपन समकोण। दूसरा है 90 से कम है इसमें तो ये होगा न्यून कोण, और इसमें 90 से अधिक बन रहा है कोण तो ये अधिक कोण हो जाएगा। प्रश्न नंबर 3, दिए गए अंग्रेजी के अक्षरों के कोणों में, कोणों में से समकोण, समकोण से कम, समकोण से ज़्यादा की संख्या लिखें। के चारों कोण हो गए इसमें निब्बे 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 डिग्री, समकोण 4, समकोण से कम है इसमें एक भी नहीं है, समकोण से ज़्यादा नहीं है। ख, इसमें देखिए यहाँ आ जाएगा 60, 60 ऊपर आ जाएगा 120, समकोण है, समकोण कोई नहीं है, समकोण से कम है 2 है, 60 60 डिग्री, समकोण से ज़्यादा 1 है, 120 डिग्री। प्रश्न नंबर 4, निम्नलिखित आकृतियों को निम्नलिखित आकृतियों में कोणों को चांदे की सहायता से माप कर उसकी माप लिखें। क ये हो जाएगा 45 डिग्री, ख 68 डिग्री, के 78 डिग्री, चांदे से माप भी लेना इसको। ग 111 डिग्री, अणे 55 डिग्री और च हो जाएगा 65 डिग्री। इसको अपन एक बार चांदे की सहायता से सबको माप के भी लिख सकते हैं। सभी कार्यपत्रकों के हल आप एक साथ देखने के लिए अभी आपकी स्क्रीन पर एक प्लेलिस्ट का चित्र दिख रहा होगा, उस प्लेलिस्ट पे उंगली लगाएं, प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगी। वहाँ सभी कार्यपत्रकों के हल करके हमने डाल रखे हैं, सभी के हल आप वहाँ से एक साथ भी देख सकते हैं। धन्यवाद।